नमस्कार किसान भाइयों, जैविक खेती यूट्यूब चैनल पे आपका स्वागत है। किसान भाइयों, आज मैं बताऊंगा कि मौसम खुल गया है, अब अपने को लहसुन को पिलाना या नहीं पिलाना है और क्या खाद देना चाहिए। तो पूरी वीडियो को ज़रूर देखिएगा और वीडियो को लाइक भी करिएगा और सब्सक्राइब भी करिएगा। किसान भाइयों, आपका प्यार हमारे पे ऐसे ही बना बना रहे और आपका प्यार ही हमारे लिए बहुत सारी प्रेरणा देता है, क्योंकि हम आपसे ही सीखते हैं और आपको हम जानकारी भी देते हैं और हाँ आप कमेंट करते हो तो हम किसी भी किस तरह भी जानकारी लेके सही सटीक आपको जानकारी देते हैं। तो किसान भाइयों, वीडियो को बीच में से स्किप ना करिएगा, पूरी जानकारी लेके ही आप आगे बढ़िए और उसकी पूरी जानकारी लीजिए। तो किसान भाइयों, आज मैं बताऊंगा कि मौसम पूरी तरीके से खुल चुका है और लहसुन को पिलाना है। हाँ जी, क्योंकि लहसुन को अभी पिलाना ज़रूरी है, क्योंकि पचास से सत्तर दिन की हो गई है लहसुन, तो आप गीली मिट्टी नहीं है अभी आप पिला सकते हो। क्योंकि अभी पिलाने से क्या है कि लहसुन में जो अब क्या है कि इसकी जो पौधा है वो बहुत मतलब बढ़ चुका है, इसका ग्रोथ कर चुका है। तो आप जैविक खाद डाल के इसको पिला सकते हो। जैविक खाद बहुत मायने रखता है, क्योंकि इसमें कैल्शियम, फास्फोरस, मैग्नीशियम और जो यूरिया और डीएपी रहता है, ये सब सभी चीज़ों की मात्रा इसमें अच्छे से रहती है। तो मैंने क्या किया है किसान भाइयों को, आप देख सकते हो कि मैं भी अभी पिला रहा हूँ इस लहसुन को जैविक खाद डाल के। तो जैविक खाद क्या है कि एक बहुत परिणामिक दायक है, जो अपने को ज़ीरो बजट की खेती में अपने को उन्नत कृषि करने के लिए योग्य बनाए रखता है। क्योंकि इसमें क्या है कि कोई भी अपने को पैसा नहीं लगता है, अपने खुद का ही खुद अपन खुद के ही चीज़ को खुद यूज़ करेंगे तो अच्छे से अपने को बेनिफिट भी मिलेगा। और अपने जो अपन जो यूरिया डीएपी यूज़ करते हैं वो यूज़ तो बहुत सारे किसान कर रहे हैं और करते आ रहे हैं, लेकिन उसमें क्या है कि जो पच्चीस परसेंट की जो मात्रा रहती है वो फसल को ख़राब करने की जैसी रहती है, उसमें केमिकल होता है। तो किसान भाइयों, अपन देसी का प्रयोग करें, क्योंकि अब बहुत सारी ज़मीनें क्या है कि बंजर हो चुकी है दवाई की छिड़काव से, और यूरिया डीएपी और बहुत सारे जो खाद आते हैं, बहुत सारी कंपनियों ने अलग अलग खाद निकाल दिए हैं। तो अपने को बहुत सारे खाद नहीं डालना है, क्योंकि अपने को जैविक ही यूज़ करना है। अपने को दूसरी कंपनियों को खाद इसलिए नहीं डालता है कि अलग अलग कंपनी के अलग अलग प्रोटेक्शन में खाद बनाते हैं और अपने को केमिकल मिला के देते हैं, तो उसमें क्या है कि बहुत सारा केमिकल रहता है। केमिकल होने के कारण कि हमारी खेती ख़राब होती है। अपने के जैविक उर्वरक जो भी जो भी खेती में जैविक जैविक उर्वरक होते हैं वो नष्ट होता है, नष्ट हो जाते हैं, जो अपनी फसल को अच्छी पैदावार देते हैं। तो किसान भाइयों, इस वीडियो को अच्छी लगी हो तो लाइक करिएगा और सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा, और भी अधिक जानकारी लाऊंगा मैं जैविक के बारे में। जय हिंद, जय भारत।